लेडी ऑफिसर की हिटलर गिरी, Home Guard को लोहे की रॉड से पीटा, विवादों में घिरी IAS Priyanka Rani, बयान देने से बच रही लेडी ऑफिसर। नमस्कार, कैपिटल टीवी की खास पेशकश स्पेशल स्टोरी में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ प्रिया बिष्ट। आज बात करेंगे ऐसी आईएएस अफसर की जो अपने पद की गरिमा भूलकर हिटलर गिरी में उतर आई और अपने ही आवास पर तैनात जवान पर हमला कर दिया। जिस अफसर की हम बात करने वाले हैं उनका नाम Priyanka Rani है। हाल ही में Priyanka Rani पर Home Guard जवान की पिटाई करने के गंभीर आरोप लगे हैं और ये पहला विवाद नहीं है जो इस अफसर के साथ जुड़ा है। इससे पहले भी कई विवादों को गले लगा चुकी है IAS Priyanka Rani और आज फिर से Priyanka Rani सुर्खियों में है। इस पूरे मामले पर विस्तार से बात करेंगे और समझेंगे पूरा माजरा। लोग न्याय के लिए कानून का दरवाजा खटखटाते हैं, लेकिन आजकल ऐसी खबरें धड़ल्ले से सामने आ रही हैं जिसमें ऑफिसर अपने पद का गलत फायदा उठाते दिख रहे हैं, अपने पद की गरिमा भूल जाते हैं और उनकी दादागिरी के आगे मजबूर इंसान दर दर भटकता है। ऐसा ही मामला एक आईएएस ऑफिसर को लेकर सामने आया है, जहां बिहार में आईएएस अधिकारी और सारण की DDC Priyanka Rani एक बार फिर विवादों में घिर गई है। उन पर अपने ही आवास पर तैनात Home Guard के एक जवान की पिटाई का आरोप लगा है। मामला बीते सोमवार यानी कि 29 मई की रात का है, जब Home Guard जवान की बेरहमी से पिटाई की गई। सारण की उप विकास आयुक्त Priyanka Rani के आवास पर काम करने वाले Home Guard जवान अशोक कुमार साहा ने ये आरोप लगाए हैं और उनके शरीर पर जख्म के गंभीर निशान ये बात साफ तौर पर बयां भी कर रहे हैं। वहीं तुरंत ही उन्हें छपरा सदर अस्पताल में भर्ती कराया गया। वहीं इस घटना के बाद हर कोई जानना चाहता है कि सारण की DDC Priyanka Rani कौन है जिन पर Home Guard जवान की पिटाई का आरोप लगा है। सारण की डीडीसी इसी मामले को लेकर एक बार फिर से सुर्खियों में है। इस मामले को लेकर हंगामा भी बढ़ने लगा है। Home Guard एसोसिएशन ने मामले में कार्रवाई की मांग की है। अशोक कुमार साहा Home Guard जवान ने बताया कि उसकी ड्यूटी डीडीसी आवास पर लगी है। सोमवार देर रात लगभग 12 बजे डीडीसी बाहर से आई तो वो संतरी के साथ ड्यूटी पर मौजूद थे। डीडीसी अपनी गाड़ी से उतरी और ड्राइवर से रॉड मांगकर गाली गलौज करते हुए मारने लगी। पिटाई से घायल हुए Home Guard जवान की हालत बिगड़ती देख उसे तुरंत सदर अस्पताल में भर्ती कराया गया। उसके शरीर पर कई निशान आए हैं। इस मामले की जानकारी मिलते ही दूसरे जवानों ने घटना की शिकायत जिले के डीएम और एसपी को दी है। डीडीसी के इस व्यवहार को लेकर Home Guard एसोसिएशन ने एक्शन नहीं होने पर राज्य में काम ठप करने की धमकी दी है। वहीं इस बारे में पूछने पर जिलाधिकारी अमन समीर ने जांच की बात कही। घायल Home Guard जवान अशोक कुमार फिलहाल सदर अस्पताल में भर्ती हैं। उधर DDC Priyanka Rani कई बार संपर्क करने के बावजूद मीडिया से बात करने को तैयार नहीं है, ना ही उन्होंने अपना कोई पक्ष रखा। इस मामले को लेकर Home Guard जवान शिकायत पर एसोसिएशन ने कड़ा रुख अख्तियार कर लिया है। रॉड से पीटा, जवान से की गाली गलौज। जवान ने आरोप लगाया कि डीडीसी ने अचानक गंदी भाषा का इस्तेमाल करते हुए रॉड लाने का आदेश दे दिया और लोहे की रॉड से उसकी पिटाई शुरू कर दी, जिस कारण जवान के शरीर पर कई निशान बन गए हैं। पीड़ित जवान को अस्पताल में दर्द से करहा रहा था और एक तरफ लेडी ऑफिसर कोई बयान देने से बच रही है और मीडिया से भागी भागी फिर रही है। पीड़ित जवान अब खुलकर डीडीसी के विरोध में आया है। वहीं Home Guard जवान की पिटाई के विरोध में बिहार गृह रक्षा वाहिनी स्वयं सेवक संघ आ गए हैं। संघ के अध्यक्ष राम बहादुर और सचिव ने डीएम कार्यालय जाकर शिकायत दर्ज की और कार्रवाई की मांग की है। 2019 बैच की IAS Priyanka Rani. वहीं Priyanka Rani की बात करें तो वो 2019 बैच की आईएएस अफसर हैं। उन्होंने आईआईटी खड़गपुर से कंप्यूटर साइंस और इंजीनियरिंग में डिग्री भी हासिल की है। अभी वो सारण की उप विकास आयुक्त यानी कि डीडीसी की जिम्मेदारी संभाल रही हैं। Priyanka Rani की छपरा में जब से तैनाती हुई है तब से ही वो विवादों में घिरी रही है। एक बार उन्होंने सभी कर्मचारियों को सुबह पाँच बजे ही बैठक में आने का निर्देश दे दिया। यही नहीं, एक बार उन्होंने निर्देश जारी किया कि ऑफिस में कोई भी कर्मचारी या अधिकारी जीन्स पहनकर नहीं आएगा। ये बात बीते महीने अप्रैल की है, जब सारण जिले के सरकारी कार्यालय की संस्कृति में बदलाव को लेकर जिला प्रशासन ने जीन्स पहनकर दफ्तर न आने का निर्देश जारी किया। डीएम अमन समीर ने सरकारी कार्यालय, हॉस्पिटल में काम करने वाले पदाधिकारी और कर्मियों को शालीन तरीके से कार्यालय आने का आदेश दिया। उन्होंने कहा कि प्रखंड और जिला मुख्यालय का कोई भी कर्मी और पदाधिकारी उस तरह के कपड़े पहनकर दफ्तर नहीं आएगा जिससे कि किसी को पता नहीं चले कि ये कर्मी है या फिर पब्लिक। तो इस निर्देश पर एक्शन लेते हुए Priyanka Rani ने भी अपने कार्यालय के सभी कर्मियों को जीन्स पैंट पहनकर नहीं आने की हिदायत दी है। इसके बाद से सभी कर्मी फॉर्मल कपड़े पहनकर आने लगे थे। ये सब खबरों से ये तो लगता है कि कर्मियों को हिदायत देने वाली लेडी ऑफिसर खुद अपना काम भूल गई है। एक तरफ कर्मियों को शालीन रहने के निर्देश दे रही है तो दूसरी तरफ खुद ही दादागिरी में उतर आई है।
ये मामले को सुनकर तो ऐसा लगता है कि कानून के रखवाले खुद अन्याय करने में लगे हैं, तो अब न्याय कौन करेगा? जिस तरह इस लेडी ऑफिसर के कारनामे सामने आए हैं, उससे तो लोग बाहर क्या खुद कानून का काम करने में भी सुरक्षित नहीं है। ऑफिसर के आवास और खुद ऑफिसर की रखवाली करने वाली को लेडी ऑफिसर ने पीटा, उससे कई सवाल खड़े हो गए हैं। क्या अब एक रखवाली करने वाले को खुद अपने मालिक से बचने के लिए एक खुद की रखवाली करने वाला रखना पड़ेगा? खुद रखवाली करने वाला सुरक्षित नहीं है और जिसको वो सुरक्षा दे रहा है वो ही जान का दुश्मन बना पड़ा है, क्योंकि लोहे की रॉड से पिटाई करना कोई छोटी बात नहीं है। और लेडी ऑफिसर जिस तरह बचती फिर रही है, उससे तो साफ है कि लेडी ऑफिसर को अपने पद का कोई सम्मान नहीं है, वरना ना ही एक जवान के लिए हथियार उठाती और ना ही बचती फिरती। अगर Home Guard की कोई गलती होती तो ज़रूर लेडी ऑफिसर सामने आकर बयान देती और मामले में अपनी तरफ से कोई सफाई पेश करती। उनके इस तरह से मीडिया से बचने से तो लगता है कि अब उनके पास कुछ कहने को रह नहीं गया है। वहीं पीड़ित जवान खुलकर तो डीडीसी के विरोध में आया है, लेकिन अब देखना यह है कि पूरे मामले में कार्रवाई क्या होती है और जवान को न्याय मिलता है या फिर इस पीड़ित जवान की आरोप की फाइल कहीं धूल खाती रहती है। और एक तरफ नीतीश कुमार की सरकार है जिसकी इस मामले में अभी तक कोई प्रतिक्रिया सामने नहीं आई है। खैर, याद दिला दे कि नीतीश कुमार वही हैं जो कभी सुशासन बाबू के नाम से ख्यात हुए थे, लेकिन इस मामले से तो लगता है कि सुशासन वाले बाबू के साथ साथ शासन के ऑफिसर कुशासन करने में लगे हैं। एक के बाद एक सीएम नीतीश कुमार के हाथ से चीजें फिसलती जा रही हैं और वो सिर्फ देखते रह रहे हैं। अब देखना ये है कि सुशासन बाबू की सरकार और कानून इस पूरे पीड़ित जवान के मामले में क्या रुख अपनाती है और क्या पीड़ित जवान को न्याय मिलता है। स्पेशल स्टोरी में आज के लिए इतना ही। फिर पेश होंगे नए मुद्दे के साथ, तब तक के लिए देखते रहिए Capital TV uttar pradesh. धन्यवाद।